येस बैंक फाउंडर और पूर्व सीयो से मीडिया सवाल दाखती रही और वो लगातार चुपी बनाए रहे राणा कपूर और उनके परिवार पर एडी का शिकंजा कस्ता जा रहा है राणा कपूर के होली प्रत्यरपन निदेशाले की कस्टडी में बीतेगी कल कोट ने उन्हें तमाम दलीलों के बाद एडी हिजासत में भेजा मुंबई कोट में राणा कपूर के वकील अपने कलाइन्ट के पक्ष में जम कर तहरीर पेश की बचाओ पक्ष का कहना था कि सारे लोन प्रक्रिया का पालन करने के बाद जारी किये गए कोई फर्जी वाड़ा नहीं हुआ है लोगों में घुस्से की वज़ा से राणा कपूर को बली का बक्रा बनाया जा रहा है यस बैंक का ओडिट अब तक नहीं किया गया है यह कहां से कहा जा रहा है कि संपत्ती की वैलियू महद 40 करोड है वहीं E.D. का कहना था कि जिस कंपनी को लोन दिया गया वो कोई काम नहीं करती इसके बावजोद इन्हें समय समय पर लोन के तौर पर बड़ी रकम मिली इन्हीं कंपनियों में परिवार के लोग डारेक्टर हैं जबकि कर्मचारी के नाम पर कोई नहीं है या अगर है भी तो एक या दो लोग है राना कपूर का कहना है कि उनकी तीनों बेटियों ने जो लोन लिया था उसे लगभग चुका दिया गया है ब्याज हमेशा सही तारेख पर भरा गया 2023 तक पूरा मुलधन चुका दिया जाएगा यस बैंक की हालत पस्त है खाता धारक डरे हुए है उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि उनकी पसीनी की कमाई का क्या होगा खाता धारकों को भरुसा दिलाने के लिए सरकार को आगे आना पड़ा एडी सूत्रों के माने तो यस बैंक की बदहाले के पीछे राना कपूर एंड फैमिली है एडी ने राना कपूर से दो दिनों में 30 घंटे पूस्ताच की सवाल जवाब राना कपूर के परिवार से भी किये गए बीती रात राना कपूर की पतनी और एक बेटी से एडी दफतर में करीब 2 घंटे पूस्ताच हुई एडी ने राना कपूर की तीनों बेटियों और राधा कपूर के पती आदित खर्ना के फोन लैप्टॉप खंगाले हैं इसी के बाद पूरे परिवार के खिलाफ लोकाउट नोटिस जारी किया गया कल राना की बेटी रोशनी को देश शोने से रोग दिया गया रोशनी लंदन जा रही थी लेकिन मुंबे ऐपोर्ट पर उसे रोग दिया गया सूत्रों के मताबिक राना कपूर के परिवार ने रिश्वत के पैसों से जो संपत्ती खरी दी वो भारत के अलावा यूके में है यूके की प्रॉपटी की खेमत का आकलन किया जा रहा है यस बैंक मामले में सीबियाई की भी एंट्री हुई है सीबियाई ने आपराधिक शर्यांतर धोका धड़ी और भरष्टाचार को लेकर राणा कपूर, दिवान हाउजिंग और डियो आईटी के खिलाफ एफ आयार दर्च की है दिल्ली से कमल जित संधू और मुनिश पांडे के साथ दिवेश सिंग और सौरव वक्तानिया मुंबई आज तक